Guys, welcome back to my channel. My name is Aishwarya और आज हम लोग बनाने वाले हैं pizza, वो भी ओवन में। सो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ रेडीमेड pizza बेस, आप खुद से भी बनाकर ले सकते हो। ये मैंने ग्रोसरी स्टोर से लिया है। सो ऐसे हम एक pizza बेस प्लेट ले लेंगे और उसके ऊपर pizza बेस रखेंगे। और फिर उसके बाद हाँ, यहाँ पे मैं ले रही हूँ शेजवान सॉस, शेजवान की चटनी और टमाटो सॉस। और आप चाहे तो इसमें कौन आपका जो फेवरेट सॉस है वो डाल सकते हो, नहीं तो आप pizza सॉस डाल सकते हो। सो यहाँ पे मैं ये दोनों यूज़ कर रही हूँ। और मैं यहाँ पे शेजवान सॉस ले रही हूँ, शेजवान की चटनी थोड़ा ही ले रही हूँ because ये तीखा रहता है। मेरे पास अभी pizza सॉस नहीं है इसलिए मैं ये दोनों यूज़ कर रही हूँ। और सबके घर पे टमाटो सॉस रहता है तो सब ये टमाटो सॉस भी डाल सकते हैं, इजी है। सो यहाँ पे हो गया है। सो फिर हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे हम हमारे पास जो सॉस है वो अच्छे से सारे जगह पे स्प्रेड कर लेंगे ऐसे। और फिर मैं डालने वाली हूँ चीज़ क्यूब। अगर आपके पास चीज़ क्यूब नहीं होगे, नहीं तो आप ये चीज़ स्लाइस डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चीज़ क्यूब लिया है गो चीज़ का। और सबसे पहले मैं एक क्यूब डालूंगी और फिर हम इस चीज़ को ग्रेट कर लेंगे। सो मेरे पास ये वाला ग्रेटर है, ग्रेटर सबके घर में रहता है। सो ऐसे चीज़ ग्रेट कर लेंगे। सो गाइस, यहाँ पे जो सारा चीज़ है वो मैंने ग्रेट करके डाल दिया है। आप चाहे तो आपके पास ये स्लाइस हो गए वो डाल सकते हो। यहाँ पे मेरे पास ये जो क्यूब है वो ले रही हूँ मैं। और उसके बाद हम डालने वाले हैं वेजिटेबल्स।
और यहाँ पे हम लेने वाले हैं वेजिटेबल्स। हेल्दी pizza बनाने के लिए आप बहुत सारे वेजिटेबल्स डाल सकते हो। सो यहाँ पे मैंने अलग अलग टाइप्स के वेजिटेबल्स लिए। आप घर में 2 3 3 4 पड़े रहते हैं सब्जियाँ, आप वो ले सकते हो। मेरे पास ये थे तो मैं ये ले रही हूँ। सो फिर हम ये जो है वो अच्छे से डाल लेंगे ऐसे। प्याज भी डाल लेंगे, वो तो सबके घर में रहता है अवेलेबल। टमाटो, प्याज, अलग अलग सब्जियाँ आप कौन से भी ले सकते हो, इम्पोर्टेंट नहीं है कि यही लेने हैं। मेरे पास ये अवेलेबल थे तो मैंने ये लिए। तो यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स डाल लिया है। फिर मैं ले रही हूँ चिली फ्लेक्स, उसके ऊपर स्प्रेड कर लूँगी थोड़े ऐसे, थोड़े से और सब्जियाँ डाल देती हूँ। सो अभी हमारा जो pizza है वो रेडी हो चुका है। अभी रेडी भी नहीं, और भी थोड़ा बहुत बाकी है।
बढ़िया।
और फिर हम लोग टमाटो केचप डालेंगे, टमाटो सॉस। नहीं तो आपके पास pizza सॉस होगा वो आप थोड़ा बहुत डाल सकते हो। सो मैं ये डाल रही हूँ, इससे और भी टेस्टी हमारा pizza बन जाता है। ऐसे हम इसके ऊपर सॉस डाल लेंगे ऐसे। और फिर हम लोग 2 क्यूब लेंगे उसके ऊपर डालने के लिए। ऐसे हम 2 क्यूब ले लेंगे। क्यूब नहीं है आपके पास तो don't worry, आप जो स्लाइस है हमारे पास वो भी डाल सकते हो, सिर्फ चीज़ डालना है। सो यहाँ पे मैंने चीज़ क्यूब ले लिए हैं 2। अगर आपको cheese burst pizza बनाना होगा तो आप 3 ले सकते हो। सो अभी हम इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे ऐसे। ये देखिए, आपके पास मोज़रेला चीज़ हो वो भी डाल सकते हैं, आपके पास जो भी चीज़ है वो डाल दो। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ये अभी से।
सो ये हमारा होममेड एकदम हेल्दी pizza बनाने वाले हैं। ये देखिए कितना टेस्टी और यमी दिख रहा है, वो भी घर में बनाया हुआ। आप इसे तवे पर भी बना सकते हो, नहीं तो ओवन में। आज हम लोग बनाने वाले हैं ओवन वाला pizza. ये देखिए हमारा pizza कितना अच्छा लग रहा है, टेस्टी लग रहा है, पूरा चीज़ी चीज़ी pizza है ये। सो ये देखिए इसके ऊपर मैं थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल दूंगी ऐसे। और अभी हम इसे माइक्रोवेव में मतलब ओवन में डालने वाले हैं। सो अभी यहाँ पे हमारा pizza रेडी है। गाइस ये देखिए कितना यमी लग रहा है, अभी से ही मुंह में पानी आ रहा है। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। सो अभी मैं इसे ओवन में रखने के लिए प्लेट में रख दूंगी, ओवन के प्लेट में ऐसे। मैंने अभी हमारा जो pizza है वो प्लेट में रख दिया, ओवन में रखना है इसलिए। सो इसके बाद हम इसे ओवन में रखने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले हम हमारा जो ओवन है उसे प्री हीट कर लेंगे और फिर हमारा जो लॉन्ग वाला स्टूल है वो लेंगे, ना कि छोटा वाला। सो फिर हम 1 मिनट के लिए प्री हीट कर लेना है ऐसे, 1 मिनट के लिए ऐसे प्री हीट कर लेंगे पहले 1 मिनट के लिए। फिर हम हमारा pizza रख लेंगे कन्वेक्शन मोड में, वो भी 200 डिग्री 10 मिनट्स के लिए ऐसे। सो अभी हमने स्टार्ट कर लिया है 10 मिनट्स के लिए। ये देखिए हमारा pizza. जब आपको लगे कि जो हमारा जो pizza है वो बेक हो चुका है और जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो चुका है, तब आप स्टॉप कर दे सकते हो। ये देखिए 9 मिनट्स हो गए, 9।
ये देखिए हमारा जो pizza है वो बेक हो रहा है। देखिए जो चीज़ है वो थोड़ी मेल्ट हो चुकी है अभी। सो गाइस अभी 3 मिनट हो चुके हैं और वेजिटेबल्स की जो खुशबू है वो आ रही है, यानी कि ये बेक हो रहा है। ये देखिए, और हमारा जो चीज़ है वो देखिए एकदम मेल्ट हो रहा है। सो गाइस अभी 5 मिनट्स हो चुके हैं और ये देखिए जो चीज़ है वो मेल्ट हो चुकी है, ये देखिए। सो हम इसे और 5 मिनट बेक करेंगे। सो गाइस अभी 5.5 मिनट हो चुके हैं, ये देखिए। और मुझे स्मेल आ रहा था कि पकने का, तो मैंने स्टॉप कर दिया है। ध्यान रखिएगा कि आपका जो pizza है वो ज़्यादा ओवर बेक ना हुए, नहीं तो वो जल जाता है। सो अभी हम इसे निकालेंगे। हमारा जो pizza है ये वो देखिए ऑलमोस्ट रेडी है। फिर हम जो pizza है वो निकाल लेंगे। ये देखिए चीज़ पूरी मेल्ट हो चुकी है, थोड़ा ओवर बेक हो चुका था इसलिए। सो गाइस ये देखिए हमारा pizza रेडी है। गाइस ये देखिए, और ये देखिए कितना चीज़ी है ये pizza, और वो भी एकदम हेल्दी, वो भी होममेड। और देखिए कितने सारे वेजिटेबल्स की टॉपिंग्स है इसके ऊपर। अभी हम जो हमारा pizza है वो कट कर लेंगे। सो ये देखिए हमारा pizza कितना टेस्टी है, ये देखिए, वो भी होममेड। ये देखिए। सो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe करना। ये देखिए कितना चीज़ी है ये, और वेजिटेबल्स भी है वो भी बहुत ही हेल्दी है, बाहर से अच्छा घर का ही बहुत अच्छा है। ये देखिए कितना चीज़ी है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe करना। Bye, thanks for watching.